हेलो जी, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब? और मैं Renu वेलकम कर रही हूँ एक नए वीडियो में आप सबका, आपके अपने चैनल में। सुबह सुबह का टाइम है, सुबह के बजे हैं छः और वैसे मैं पाँच सवा पाँच बजे उठ गई थी। फिर थोड़ी देर हम दोनों ने बाहर एक्सरसाइज वगैरह, योगा वगैरह किया। उसके बाद में आ गई हूँ किचन में और आज से हमने योगा करना शुरू किया है, रस्सी कूदना शुरू किया है। सुबह सुबह काफ़ी रिफ्रेशिंग लगता है ये सब करना, लेकिन क्या है ना कि मेरे से ज़्यादा नहीं वो हो रहा है अभी, मैं मतलब थोड़ा बहुत ही कर पा रही हूँ, मुझे थकान हो जाती है। काफ़ी दिन हो गए ना जैसे इस तरीके की एक्सरसाइज किए हुए।
पहले तो बहुत ज़्यादा करा करते।
ये बीच में ऐसे बकवास कर रहे हैं, कह रहे हैं कि पहले तो बहुत ज़्यादा करती थी, तो मैंने नहीं की है काफ़ी टाइम से, क्या मतलब बच्चों की डिलीवरी के बाद ही नहीं की है। ये दोनों सीजर हुए थे, उसके बाद में वैसे बंद हो गया था, फिर काम में टाइम नहीं मिलता था तो मैं एक्सरसाइज नहीं करती थी। और वैसे भी मैं फिट रहती हूँ, मतलब कि इतना मेरे फैट वगैरह नहीं है, तो ये सोच करके कभी दिमाग में नहीं आया कि मैं एक्सरसाइज करूँ। लेकिन अभी खाली माइंड में स्ट्रेस ना हो उसके लिए कुछ एक्सरसाइज ऐसी हैं जो कि अच्छी लगती है। एक तो मेडिटेशन करना बहुत अच्छा लगता है, मेडिटेशन से माइंड जो है ना वो सही रहता है, इसलिए मैंने सोचा चलो अपनी लाइफ में थोड़ा सा चेंज किया जाए और ये सब शामिल किया जाए। तो आज सुबह बस मेडिटेशन किया था और थोड़ी सी बस शर्मा जी के साथ रस्सी कूदने की कोशिश की थी, लेकिन बस नहीं हुआ। धीरे धीरे करके करूँगी कि हाँ थोड़ा थोड़ा करूँगी तो हो जाएगा। और यहाँ पर आ गई हूँ मैं झाड़ू लगाने के लिए अंदर और किचन में। ये जो एरिया है ना, इसमें सुबह सुबह लग जाती है झाड़ू तो ठीक है, नहीं फिर बच्चे उठने के बाद में ना उतना जितना मेरे को लगता है ना सेटिस्फाइड सेटिस्फिकेशन मिलता है, मतलब मैं सेटिस्फाइड होती हूँ, उतना अच्छे तरीके से नहीं लग पाती है, बच्चे इधर उधर बैठते रहते हैं। तो सुबह एक बार अच्छे से झाड़ के, अच्छे से डस्टिंग करके और फिर मैं अगर मैं झाड़ू लगा दूँ ना तो मुझे लगता है कि हाँ अब पूरा क्लीन हुआ है। उसके बाद में दोबारा से अगर लगानी पड़े तो लग जाती है। वैसे मैं लगाती हूँ मोस्टली, दोबारा भी लगती है क्योंकि बच्चे उठने के बाद में बच्चे थोड़ा बहुत नीचे डस्ट फैला देते हैं। फिर पोछा लगा, पोछा जब लगता है जब बच्चों को नहलाने का टाइम होता है और पोछा लगाने के बाद में बस अंदर बिठा देती हूँ, तो एकदम यूँ लगता है कि हाँ घर एकदम क्लीन है। तो यहाँ पर बस वही काम चल रहा है, सब जगह पोंछ दिया है, बेड को भी, सोफे जो है उनके जो ये हाथ रखने के होते हैं ना इनको भी, इन सब के ऊपर डस्ट पता नहीं कहाँ से आती है, बारीक बारीक बहुत सारी जम जाती है। और आप लोग पूछ रहे थे कि दीदी मंदिर को पेंट क्यों नहीं किया, तो देखिए सामने दिख रहा होगा आपको कॉर्नर में मंदिर को पेंट कर दिया है, अभी किया है दो दिन पहले ही। काफ़ी दिन से टाइम ही नहीं लग पा रहा था, मतलब कभी कुछ कभी कुछ, कहीं जाना कभी कहीं जाना, ऐसे ही हो रहा था। और ये मंदिर जो है ना इसके बारे में रोज़ सोचते थे लेकिन रह ही जाता था। होता है ना कई बार कि हम सोचते हैं वो काम उस तरीके से नहीं हो पाता है और बीच में रुक ही जाता है। तो यहाँ पर इस अलमारी को थोड़ा सा खिसका के इसके पीछे से भी मिट्टी निकाल ली है। और यहाँ देखिए छत का, छत पे कितनी ही झाड़ू लगा लो लेकिन ये जो पपड़ी सी उसकी उतरती है ना उसके कारण बहुत सारा इसमें कचरा हो ही जाता है। और यहाँ पर शर्मा जी जो है ना वो बिस्तर समेट रहे हैं, बच्चे उठ चुके हैं। और शर्मा जी का यही होता है कि मतलब इधर से जो ये काम होता है ना छत का, इसको सुबह सुबह ये निपटा ही देते हैं। तब मैं भी फ्री होके अपने काम में लग जाती हूँ कि चलो कोई बात नहीं, वो उधर कर रहे हैं। और यहाँ पर मेरी बाहर की झाड़ू भी कंप्लीट हो चुकी है। और इस एरिए में झाड़ू लगाना मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है ये साफ़ होने के बाद।
अब मुझे पता है पापा क्या बोलने वाले हैं। ऐसे बैठ के पानी पीने से शरीर में दर्द नहीं होता।
नहीं होता भाई क्या करें? किसको समझाएँ? है ना शिवांश?
ऊपर देखना एक बार। अरे वहाँ ऊपर नहीं यहाँ।
बोलो।
तीन मालिक ऊपर बैठे हैं मैं नीचे बैठे हैं नौकर आदमी। दो बैठे हैं एक खड़े हैं मालिक।
भीतर आ जाओ। भीतर आ जाओ, ज़्यादा पचोड़ मत छटो।
कौन किसी
और यहाँ पर शर्मा जी कुछ पेड़ पौधों का काम कर रहे हैं और मैं चने वॉश कर रही हूँ। मतलब चने रात को भिगो करके सोते हैं, उनको थोड़ा थोड़ा ब्रेकफास्ट में खा लेते हैं ना कच्चे चने तो अच्छे लगते हैं। तो मैंने वही वॉश करने शुरू किए थे, लेकिन बीच में इनको अपनी टांग अड़ानी होती है। ये देखिए, ये बोल रहे हैं कि इधर आ, एक बार थोड़ी हेल्प चाहिए, तो मैंने वो बीच में छोड़ दिए हैं। और ये जो हमने शायद आप लोगों ने बताया था साइप्रस वाइन है ये, साइप्रस वाइन जो है ना, ये वाली बेल जो है ना, इसको इस डिब्बे में पहले लगाया था कि ये ग्रो हो जाएगी, उसके बाद में किसी में ट्रांसफ़र कर देंगे, जब तक हमारे ग्रो बैग नहीं आए थे। अब ग्रो बैग आ चुके हैं, काफ़ी दिन से सोच रहे थे कि इसको ट्रांसफ़र किया जाए, तो आज बस वही कोशिश जारी है। और इसमें भी हम दोनों का झगड़ा हो रहा है। देखो ये काफ़ी देर से लगे हुए थे, कह रहे थे मिट्टी समेत नहीं निकल रही, तो मैंने कहा इस चिमचे चमचा ये है ना चिमटा, इस चिमटे से इसके चा, चारों ओर की जो गोलाई में मिट्टी है ना उसको निकाल देंगे ना तो ये ईजिली निकल जाएगी। लेकिन बस वही बात है, झगड़ा होना हस्बैंड वाइफ में आम बात है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो ये कह रहे हैं कि नहीं तू मेरी में ये इसको बेल को ख़राब कर देगी, टूट जाएगी। उसके बाद में नैनी ने ये आरी ला के दी है कि मम्मी चिमटे से नहीं आरी से करो, क्या पता अच्छे से निकल जाए। और ये चिमटे से करने से ही बहुत अच्छे से निकलने की मतलब चांसेस हो गए थे, निकल रही थी। तो उसके बाद में इन्होंने देखो ये पूरा उठा करके ना और उसमें जो हमने ग्रो बैग में मिट्टी डाली ना उसमें रख दिया है। और अब वहाँ पर ये बहुत बढ़िया तरीके से ग्रो हो जाएगी। एक तो मतलब ये जो स्पेस है ना यहाँ पर धूप कम आती है, ये वाली जो जगह है ना इसमें, तो इसमें धूप कम आएगी तो ये वैसे भी ग्रो होगी और ऊपर से इसमें स्पेस भी पूरा मिलेगा। अभी ये डिब्बे में थी ना तो काफ़ी छोटी जगह थी, तो हमने सोचा था कि इसको ग्रो बैग में लगा के और हम बाद में इधर उधर भी मतलब ट्रांसफ़र कर सकते हैं जब तक अच्छे से बड़ी नहीं होती। और बड़ी होने में शायद तक इसको एक महीना तो लग जाएगा, तो एक महीने से पहले हम दूसरी जगह कहीं भी ट्रांसफ़र करना चाहेंगे ना कर देंगे, तब तक ये और ग्रो होती रहेगी। और ये मिट्टी जो है ना, मिट्टी के लिए हमारा पहले भी कई बार बात हुई है, बहस भी हुई है, क्योंकि जो मिट्टी की गाड़ी लेके आएँगे ना भैया, वो भैया दो महीने से वेट करवा रहे, कह रहे हैं आऊँगा आऊँगा, और अभी तक नहीं पहुँचे हैं। मुझे काफ़ी ग्रो बैग भरने हैं और उनमें जैसे प्लांट्स लगाने की प्रोसेस शुरू करनी है। बारिश हो जाएगी, बारिश होते ही मैं प्लांट्स लगा दूँगी अगर मिट्टी आ जाएगी तो। लेकिन बस ये है कि वो भैया लेकर नहीं आ रहे और इनको उन्हीं से डलवानी है, वो इनके दोस्त हैं, तो ये उनको फ़ोन कर देते हैं, वो कहते हैं आऊँगा, और फिर बस बीच में लटक जाता है ये काम। और ये देखिए यहाँ पर ये जो अपनी हमने लगाई थी ना साइप्रस वाइन, ये सेट हो गई है और अब थोड़ी सी मिट्टी और डाल के हम इस डिब्बे को निकाल लेंगे बाहर। तो ये देखिए निकाल लिया है और अब इसमें ये इसकी खुद की होते हैं ना कि जिस मिट्टी को पकड़ लेती है उस मिट्टी में बहुत आराम से लग जाता है कोई भी प्लांट हो।
तो इसने वो खुद की जो मिट्टी पकड़ रखी थी ना, वो हमने ऐसे ही रखी है ताकि ये जितनी ग्रो हुई है उसकी ग्रोथ पर कोई असर ना पड़े। और चारों तरफ़ थोड़ी थोड़ी मिट्टी और डाल दी है ताकि ये मतलब अच्छे से ग्रो हो जाए और इसकी ग्रोथ पे असर ना पड़े। और इसमें खाद वगैरह जो है ना, वो हम लोग कोई भी प्लांट हो चाहे घर में लगा रखे, उन सब में गोबर का खाद डाल रहे हैं, अदर कोई खाद हम लोग यूज़ नहीं कर रहे हैं। क्योंकि मन है कि ये जो यूरिया वगैरह ना, इन सबसे दूर रहें और अपने घर में जैसे अब बारिश आएगी, जब आप देखना कितने सारे पेड़ पौधे लग जाएँगे तो घर में लगाएँगे वो सारे इसी तरीके से लगाएँगे। और ये जो ग्रीन वाले ग्रो बैग है ना, ये और भी मंगवाने हैं इन्हीं के बिहाफ पे मतलब इन्हीं से हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपनी छत को डेकोरेट करना है। वाइट वाले मैंने मंगवाए थे, लेकिन बस वो है कि इतना सेटिस्फाइड मैं नहीं हूँ वाइट से। पता नहीं क्यों मन में एक वहम है कि ये उतना अच्छा नहीं चल पाएँगे जितने ग्रीन वाले चलेंगे। ग्रीन की क्वालिटी बहुत अच्छी है और देखने में भी काफ़ी सुंदर लगते हैं। और ये कपड़े मैंने रात को धोए थे जो कि मैं अभी उतार रही हूँ, ये सूख चुके हैं। अब इनको दोपहर में फ़ोल्ड करके, प्रेस तो नहीं होती, मेरी प्रेस ख़राब हो रखी है, सही करवानी है। फ़ोल्ड करके मैं अलमारी में अरेंज कर दूँगी, प्रेस भी सही करवानी है, काफ़ी दिन हो गए सोचते सोचते बस वो होता है ना, कुछ ना कुछ छोटा मोटा छोटा मोटा काम निकलता ही रहता है। जब नए घर में शिफ्ट होते हैं ना, जब ज़्यादा होता है ऐसा। और अब आ गई हूँ किचन में, मुझे सब्ज़ी में तड़का लगाना है और नहाने से पहले मेरी सब्ज़ी बन जाएगी ना तो मैं नहाते ही बच्चों को खाना जब दूँगी ना तो फिर मतलब टाइम से बच्चों को खाना मिल जाएगा। और शिवांश की तबीयत आप सबको पता ही है, तो उसको टाइम से खाना और दवाई मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम अपने यूट्यूब के चक्कर में मेन यही होता है कि सारे काम में लेट हो जाती है वीडियो शूट करने के चक्कर में, जैसे कि जो भी काम हम कर रहे होते हैं ना, वो डिले होता जाता है और पहले शुरुआत पाँच मिनट से होते होते सीधे एक डेढ़ दो घंटे लेट होता है। तो यहाँ पर मैंने सोचा चलो सब्ज़ी बन जाएगी तो इसकी एक रोटी सेकने में मुझे टाइम नहीं लगेगा, तो मैं फिर बाद में आराम से इसकी एक रोटी सेक लूँगी। और पता है थक जाती हूँ बार बार उठना बैठना, किचन में ही जब पानी होता है ना, वहीं पर वॉश करने की सब्जियाँ वगैरह की सुविधा होती है तो हमारा टाइम काफ़ी सेव हो जाता है। लेकिन मेरी किचन है ना, ये आप सब भी कई बार बोल चुके हो, ये इस तरीके की है कि इससे ना बस ये है कि माइंड में स्ट्रेस तो आती ही आती है, काम में लेट होता है वो अलग। मतलब इसमें काम फिजिकली भी मतलब एक तो रीढ़ की हड्डी जो है ना, इसमें जैसे बच्चे सीजर हुए थे तो इंजेक्शन लगा था, तो इस तरीके से बैठने में बहुत परेशानी होती है, काफ़ी देर तक नहीं बैठ पाती हूँ। लेकिन बस ये है कि थोड़ा सा बजट सही हो जाए तब तक तो ये इसी से काम चलाना पड़ेगा, दूसरी रसोई के बारे में सोच भी नहीं सकते, मेन इंसान का बजट होता है। तो यहाँ पर मैंने परवल की सब्ज़ी जो है ना वो काट कर रख ली थी, दो आलू मैंने लिए हैं, ये धोकर रख लिए हैं, अब इनका छिलका उतारना है और छिलका उतार करके बस सब्ज़ी में तड़का लगाना है। और सुबह मतलब ये जो टाइम होता है ना, इस टाइम पर मेरे में कई बार तो क्या होता है बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है और कभी-कभी क्या होता है काफ़ी थकान हो जाती है, मतलब मन नहीं करता काम करने का। और आज वही है, स्लो एकदम आराम आराम से चल रहा है सब धीरे धीरे। और ऐसे हफ्ते में दो बार तो हो ही जाता है जिस दिन मेरे को एकदम ये होता है कि हाँ थकान है। सुबह पहले से ही थकान शुरू हो जाती है। सुबह एक्सरसाइज की थी, मेडिटेशन किया था, लेकिन फिर थोड़ी देर बाद में ना ऐसे ही हो रहा था शरीर। और एक आज मेरे सिर में दर्द बहुत था, बहुत ज़्यादा सिर में दर्द था, जिसके कारण काम करने का मन नहीं करता। तो यहाँ पर मैंने जीरा डाल के, प्याज डाल के, टमाटर डाल के, मसाले डाल दिए हैं। अभी परवल गए सिकने के बाद में सब कुछ और ढक करके छोड़ दिया है। अब मेरी सब्ज़ी जो है ना वो बन गई, मतलब झाड़ू लगाने के लिए मैं आई हूँ ना, जब तक मेरी सब्ज़ी बन गई, इस बीच मैंने कुछ और काम बाहर के जो थे ना वो मैंने ख़त्म किए हैं। और अभी मैं एक बार फिर से झाड़ू लगा रही हूँ यहाँ पे, क्योंकि इधर से अब मेरे को पोछा लगाना है। और आप लोग बोलते हो दीदी किचन में चप्पल मत पहना करो, तो ये चप्पल मेरी ज़्यादा बाहर की नहीं है, अंदर की है, मैं अंदर ही पहनती हूँ। और पता है क्यों पहनने का मेन कारण क्या होता है, मेरे से मिट्टी में अगर हल्की भी डस्ट है ना तो मेरे से पैर नहीं रखा जाता। मतलब मुझे ऐसा लगता है कि बस मिट्टी बहुत सारी मेरे पैरों में चिपक गई, किरकिर सी महसूस होती है। तो यहाँ पर बस इसीलिए मैं चप्पल पहनती हूँ और पूरे दिन नहीं पहनती, जब क्लीनिंग हो जाती है ना उसके बाद मैं निकाल देती हूँ। क्लीनिंग तक तो पहनती हूँ, नहीं बर्दाश्त होता यार, अपनी अपनी कुछ आदतें हो जाती हैं। तो यहाँ पर नहाने धोने के बाद में दोनों बच्चों को नहला करके मैं आ चुकी हूँ। अब ये दोनों पढ़ाई कर रहे थे अपनी, होमवर्क काफ़ी बचा हुआ है स्कूल का, तो थोड़ा थोड़ा करके कंप्लीट कर रहे हैं। और ये देखिए मेरे सिर में दर्द हो रहा था, तो मैंने आज ऑयलिंग करने का सोचा कि मैं अच्छे से मसाज कर लूँ, कल संडे है तो कल वॉश हो जाएंगे बाल। तो शर्मा जी ने कहा चलो मैं कर देता हूँ, लेकिन इसके इनके मतलब हाथ है ना वो काफ़ी भारी हैं, मतलब ये एकदम वो होता है ना टाइट वाली चंपी करते हैं। तो मैंने बोला कि नहीं रहने दो, मेरे तो सिर में पहले से दर्द हो रहा है और आप करते हो ना टाइट से तो बहुत ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर मैंने आज चोटी बना ली है। कई बार होता है सिर में दर्द होता है और इस तरीके से कुछ भी होता है ना, तो मन करता है अच्छे से ऑयलिंग करके और चोटी बना लें। तो बस वही चोटी बना ली है। और सोफे के ऊपर इन्होंने देखो कितना सामान बिखेर दिया था, मैं नहा कर आई इतनी देर में, पोछा मैंने लगा दिया था। और अब मैंने सोफे का सामान उठा करके सोचा है कि मैं थोड़ा सलाद कट कर लेती हूँ, क्योंकि ये आते मैं खाना खाऊंगी और खाना खा के टैबलेट लेके मैं सोने वाली हूँ, क्योंकि सोने से क्या पता ये सिर का दर्द चला जाए। और काफ़ी बार होता है ऐसा कि ये सिर का दर्द इतना दिमाग ख़राब करके रखता है, क्या पता ये फ़ोन यूज़ करने से होता है कि किस चीज़ से होता है, लेकिन कभी-कभी सुबह पहले ही शुरू हो जाता है। नींद भी मतलब आप लोगों में से बहुत दो चार लोग ऐसे हैं, बहुत तो नहीं कहूँगी, जिनको लगता है कि यूट्यूब का काम बहुत आसान है, लेकिन ये जो हेडेक होती है ना, ये सिर का दर्द होता है, ये यूट्यूब के कारण ही मिलता है। ये यूट्यूब में से मतलब गिफ्ट में मिलता है, समझिए कि इस, इसका काम करते करते ये बीमारी तो लगी जाती है इंसान को कि वो स्ट्रेस और ये जो हेडेक होती है ना, ये तो लग ही जाता है। तो यहाँ पर खाना मैंने डाल लिया है, खाना खाना शुरू कर दिया है और खाना खा करके लेके टैबलेट में सोने वाली हूँ, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया। और इस वीडियो का एंड भी करेंगे, इसको आगे कंटिन्यू नहीं करेंगे। और जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलूंगी एक।